वेलकम टू माई चैनल हम लोग जो बर्फ देखते हैं वो दो तरह की होती है एक ऐसी बर्फ होती है जो कि पूरी की पूरी ट्रांस्पेरंट होती है और दूसरी क्लाउडी होती है क्या आपको यह पता है कि यह दोनों किस टाइप से बनते हैं या फिर इनके बनने का क्या कारण है तो मैं बता दूँ कि जो foggy ice cube होती है वो simple पानी से बनती है और जो कि clear transparent ice cube होती है वह boiled water से बनती है इसके पीछे का जो कारण है वो यह है कि जब हम पानी को उबालते हैं तो उसमें जितनी भी हवा होती है वह निकल जाती है और ice एकदम से transparent बनती है अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like करें और हमारे channel को भी subscribe करें